दर्टी का अन्थ साइंस रोक लेगी लेकिन एक गटना है जो ये होकर रहेगी और हमारी धर्टी इसी के चलते खतम हो जाएगी चाहे आप जो भी कर लो और इसमें हमारी साइंस भी कुछ नहीं कर सकती चाहे वह कितनी भी तरक्की कर ले धर्टी का अंथ हमारे सूरज के अंथ से ही होने वाला ह सूरज के बीना हमारी धर्ती जिन्दा नहीं रह सकती इसलिए सबसे पहले हमें यह समझ लेना चाहिए कि किसी तारे का अंत कैसे होता है और हमारा सूरज भी तो एक तारा ही है ना किसी भी तारे की उर्जा एक प्रोसेस से उर्पन होती है जिसे हम nuclear fusion कहते हैं किसी भी स्टार के अंदर hydrogen atom होते हैं जो आपस में fuse होकर helium के item को बनाते हैं इसी nuclear fuse से सूरज और बाकी तारे को energy प्राप्त होती है और helium items जो hydrogen items के मिलकर बनते हैं वो भी आपस में fuse होना शुरू करते हैं जिससे किसी तारे को और भी ज़्यादा energy मिलती है और जैसे ही hydrogen hydrogen मिलकर helium बनता है और वैसे ही helium और helium मिलकर carbon बनता है ऐसे ही process चलती रहती है और नए नएव items तत्व बनते रहते हैं और आखिर में जब iron की stage आती है तब हालात काफी बदल जाते हैं iron iron को fuse करने से energy नहीं पैदा होती है और उस तारे के core में सारे iron इखटा होते रहते हैं और वो तारा तब तक ठीक रहता है जब सारा इंदन खत्म नहीं हो जाता है जब सारी fuel खत्म हो जाती है तब आखिरकार gravity अपना काम शुरू करती है और वह तारा अपने ही अंदर देहने लगता है और उसका temperature और भी ज़्यादा और भी ज़्यादा बढ़ता रहता है और वह star collapse हो जाता है और finally वह star एक पार fail के फट जाता है और उस दमाके को हम supernova भी कहते हैं चलिए main point हमारा सूरज 460 करोड साल पुराना है और अगले 500 करोड साल तक हमारा सूरज exist करेगा लेकिन इसका temperature बढ़ता ही रहेगा और इसका तापमान 200 billion degrees तक पहुँच जाएगा कोई भी तारा supernova की stage तक तब पहुचता है जब उसका मास बहुत ज़्यादा होता है सूरज से करीब 8 से 12 गोना ज़्यादा लेकिन हमारा सूरज उतना बड़ा नहीं है इसलिए हमारा सूरज सूपरnova का रास्ता ना लेकर एक दूसरा रास्ता लेगा जब हमारा सूरज इस step तक पहुच जाएगा तब वो फैलने लगेगा और ये एक normal star से red john star में convert हो जाएगा यही सूरज जो हमारी धर्ती पर जीवन देता है बढ़ते बढ़ते हमारी धर्ती के जीवन को खतम कर देगा हमारा सूरज अगले 700 करोड साल तक ये फैलता रहेगा और इसकी size अभी के मुकाबले 200 गुना जाएगी इतना बड़ा कि ये के करके सारे planet को निगलना सुरू कर देगा सबसे पहले Mercury यानि बुद्ध गर को जिसके बाद Venus यानि शुक्र गर को और फिर हमारी धर्ती को अपने अंदर मिला लेगा और इस गटना को इंसान बिल्कुल भी नहीं रोक सकता धर्ती पर एक्ष्ट्रोइड और Black Hall की गटना हो या ना हो लेकिन ये सूरज वाली गटना होनी ही होनी है लेकिन आप निचिंत रहिए ये गटना आपकी जिन्दगी की टाइम लाइन में नहीं होने वाली है क्योंकि ये गटना होने में अभी सेकड़ो करोड साल बाकी है तो फ्रेंट्स इस वीडियो को लाइग, कमेंट और शेर करना बिल्कुल न भूलीगा क्योंकि हमें एक वीडियो के सκι्प्लिकने में और इसे त्यार करने में बहुत ही समय लगता है और आपसे हमारी रिक्वेश्ट एक इसे ही और वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके आल पर सेलेक्ट जरूर करें. So guys, चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकूल न भूलें. तो मिलते हैं एक नए वीडियो में तर्तिक के लिए जय हूँ